कोवीड सेंटर्स की अवेवस्था और कोरोना सेंटर्स में पॉजटिव मरीजों की ठीक तरह से देखभाल ना होने उन्हें कोरोना सेंटर्स में सुविधायना मिलने से लोगों का अब कोवीड सेंटर्स से विश्वास उठने लगा है संग्रूर जिले के गाउं चठा ननहेडा में पंचायद और भारतिय किसान यूनियन सिध्धपूर ने गाउं में किसी कभी कोरोना टेस्ट ना कराने का अलान किया है गाउं में गुर्द्वारे से गोशना करा दी गई है कि सेहत विभाग की टीम के आने पर कोई भी कोरोना का टेस्ट नहीं कराएगा गाउं वालों का गयना है कि अगर कोई कोरोना पोजिटिव आता है तो उसे अस्पताल नहीं जाने दिया जाएगा हम घरों में और गाउं के स्कूल में उस वेक्ति को आइसोलेट करेंगे लेगन अस्पताल नहीं जाने देंगे सप्लाई किते जारे ने और कोई एगाल नी है कि एसे दे डरों साथे पेंड़े नगर ने फैस्ट वालेया विजेकर साथे पेंड़ा कोई भी बेकती अजदुबाद करोना परिश्ट बहुंदा ता उसी ओधी देख पाल तो उनी पेंड़े विच्ची राखती करांगे गाउं के लोगों का कहना है कि पिछले दिनो सिहत विभाग के टीम ने दो लोगों के सैंपल लिये थे उन में कोरोना के कोई लक्षन नहीं थे फिर भी उन्हें कोरोना पोजिटी बताया गया ग्रामिडों ने अस्पतालों में मानव अंगों की तसकरी का शक भी जाहिर किया है सब्सक्राइब मेडिया टाक्टरों टीम सिगे आज यहां जी मीटिंग टीसी जी पेंड़े महुत वर्वन देशी सर्पांच अगरा सिगे नाल साथे तसीलार साथ तैस्च्चो साथ सीगे तो देच उनाने ही बांक रखी किसी में असी सैंपलिंग करऊने ही तार हो असी जड़ों मोटिवेट किता तो माने के यह सी जड़े पॉस्टिव के सायाना थी फैमिली ती असी सैंपलिंग करऊंगा वी गाउवालों के इस फैसले से प्रशास्तन में खलबली मच गई है समो डॉक्टर तेचिंदर सिंग का कहना है कि फिलाल गाउव के दो परिवारों से पॉस्टिव पाये गए मरीजों के परिजनों के टेस्ट कराया जाएंगे अगर कोई पॉस्टिव पाया गया तो होम आइसलेशन पर विचार किया जाएगा गाउं के रोगों ने साफ इनकार कर दिया है कि वो किसी भी कीमत पर गाउं के किसी भी व्यक्ति को कोवीड सेंटरस में नहीं जाने देंगे गामेनों कारूप है कि बिना लक्षण वाले मरीजों को भी स्वास्ते विभाग जबरन कोरोना सेंटरस में भरती कर रहा है वहाँ पर सिहत विभाग के पास खाने पीने से लेकर दूसरी सुविधाएं नहीं है आरेन कांसल संगरूर न्यूज पियाज़